पता नहीं आप दुनिया किस कौन में रहते हो लेकिन मैं जहां पे रहता हूँ वाँ सर्दी आसी बढ़ती है कि बिचवाड़ा शरिंग हो जाता है और गर्मी आसी बढ़ती है कि फटके हाथ में आ जाती है नौर्थ इंडिया श्पेशली पंजाब गर्मियों में अगर आप एक कुर्सी बैटे हो लगता है नहीं कुर्सी बैटे हो ऐसा लगता है एक विशाल कड़ाई में बैटे हो जिसके नीचे आग लगी हुई है और वो दो सिंग वाला लाल आदमी आपके पकोड़े बस तल्ले ही वाला है और पंजाब में रहते हैं अगर आपके पास AC नहीं है तो rest in peace ये कालेग अच्छे वाले आपका ही इंतजार कर रहे हैं बाहर और उपर से AC रुपेर वालों की घटिया सर्विस मैं फोन पे फोन करके ठक गया हूँ लेकिन साल AC नहीं रुपेर करके जाते हैं अब तो कर एक ही बहाना लगाते हैं कि भोसड़ी के पहले इसी लगवा तो ले लेकिन इतने बुरे हालात के बावजूद भी हमारे यहां की सरकार बहुत ही जादा helpful है हमारी सरकार को पता है कि बुरे भारत में सबसे महंगी बिजली पंजाब में मलती है और जातर लोग इतनी महंगी बिजली फोर नहीं कर सकते तो लोगों पर महंगाई का बोज ना पड़ी इसलिए वो इलेक्ट्रिसिटी छोड़ते ही नहीं है लेकिन अच्छा बिजनेस मोडल है इंटरनेट देदो सबको लेकिन उसे यूज करने के लिए जो इलेक्ट्रिसिटी चाहिए वो काड़ दो अब डेड़ी जी भी टेड़ा खतम ही नहीं हो सकता है जब यूज करने के लिए आपको एक घंडा मिल ला है आदमी कर्फ्यूस हो जाता है कि साला चार्ज लगाए यूज करें या क्या करें अब साइंटिस्स लोग बोलेंगे कि अगर बिजली नहीं आती तो इन्वेटर लगवालो अब एक घरगोश को पीला रंग करतेंगे तो पिकाचु थोड़ी ना बन जाएगा अब आप बोलोगे करन बारिश पढ़ती है तो मोसन ठीक हो जाता होगा तो भाई साब नहीं ब काले बादल दिखे तो मतलब 30 सेगंड है आपके पास जो करना कर लो जो मैसी बेज़ने अपने शोना बाब को बेज़ दो चाहिए अपने फ्रेंड को चुते लग के भीज़ो अपनी वसीयत वगएरा जो बनवानिया बनवालो 31 सेगंड लाइट चली जाएगी स्पोस करो आप जून चुलाई के मीने 40 डिग्री सेल्सेस वाले कमरे में बिना लाइट के दुपहर 3 बजे गरम गद्दे पे पसीने से लत्पत लेटे हुए हैं और दुआ मांगरें के प्रभू या तो ये गर्मी इटा दे या इस तरीर में से आत्मा निकाल दे तब ही आ अब आपकी आठरी मिधयि वा फ्रिज में रखा हुआ ये य्ल saying green green sweet sweet मारतीं मेरी लाइफ ने ओच recurring में वाट फ़लो में भी नेपोटिसम चलता है क्या गर्मी में सुसाइड ना करने का मेरा दूसरा सबसे बड़ा कारण है इंडिया डियूरिंग समर्स मैं चाय को इंकलिउड नहीं कर रहा हूं वो सर्दियो का नेशनल ड्रिंक है मुझे निम्बू पानी और आम इतने पसंद है कि मैं दिन पर यही खाता रहता हूं आप इविनिंग स्ट्रैक्स में क्या लेते हो चाय के साथ बिस्किट यहां बारिश का मौसम हो तो चाय के साथ पकोड़े मैं निम्बू पानी के साथ आम खाता हूं दिन बर इनकी रैस्पीस रिसर्च गाते रहता हूं 125 तरह के आम और 140 तरह के निम्बू पानी ट्राइगर चुका हूं अब आप बोलो कि करन बड़ा जीवा आदमी है यार सबकी अपने अपनी चोइसे होती है भाई और किसी की कोई चोइस नहीं होती लाइक अगर मुझसे मेरे कोई फेवरेट कलर बूचे तो मुझे नहीं बता मेरे नहीं है कोई फेवरेट कलर तो क्या सला मुझे जीने का इधिकार नहीं है खैर मुझे तो गर्मी में नीम्बू पानी और आम बचा लेते हैं लेकिन इन बच्चों का क्या नहीं सच में यार शुकर एस गर्मियों में स्कूल से नहीं लगे टू शेड़िड बनके घूमते बच्चे बचारे एक तो साला साथ बजे स्कूल और उपर से असेम्बली की मा का भरोसा नहाद हो के आए बच्चे पांच मिनिट के अंदर बच्चे तरी मा की चूत और उदर बच्चन साब गर्मी में बोलते रहते हैं कुछ दिन तो गजारो गजारत अब गांट पढ़ गया जेगी हाथ में इतनी गर्मी में घूम कैसे सकते हो वो अभी गुजरात अब राजिस्तान के पास है वो राजिस्तान पाता ना बुट्टा पेकों के जमीन पे पॉपकॉन मिलेंगे वाक्ये में सालों गर्मी नहीं लगती क्या पेड़ बोदे वगरा उगाओ यहां यह सूरिज पे चदरवदर डाल के आओ यार इतनी गर्मी में साला आदमी पागल हो जाएगा और मैं तो वैसे ही हो रहा हूँ जो वीडियो जून में आनी चाहिए वो बैट के अगस्त में बना रहा हूँ क्या करें यह नहीं करने देती काम गर्मी इसलिए मैं स्कोर्पियन के विप्रीत हमेशा सब जीरो को चुनता हूँ वो ठंडा है इन शौट गर्मी नहीं पसंद बेंचोद नहीं चाना मुझे समर कैम्स पे नहीं करना मुझे ठंडा ठंडा कूल कूल पाउडर की शिशी डर्मी की मागी चूद गर्मी की आप दुआरा किया गया शब्दों को दुरुपियोग दुरुवफार कहलाता है और इस तरह से वारतला मेनन नहीं मैं इस तरह से कहूँगा जैसे मैं भगवान हूँ तुम इस तरह से सुनोगे जैसे तुमारे लिए मेरा कहा गया प्रतेक्षब बरम सत्य है इसी तरह तुम्हारे रिते में परिवर्तन होने की जंभावना उत्पन होगी मेरे शिशे क्या गाली मत ये भोसडी के फैमिली फ्रेंडली चैनल है ओ, माई बैड, माई बैड लेकिन रिस्पेक्ट करो यार एक तरफ जहां तुम्हारे देश के किसान और मजदूर भाई गर्मी में दूम में सारा दिन काम करके देश का पेट पाल ले और देश को डिवैल्प कर रहे है वहीं देश का बेरुजगार ही हुआ अपने दोस्त की हीरो बाइक पे बैठके स्कूल जाने वाली लड़की को प्रबोस करके देश की तरकी में बढ़ चड़ की हिस्सा ले रहा है तो देखा आपने दोस्तों इस तरह से एक 16 साल की निभी और 25 साल के अंकल का प्यार प्रवान चड़ गया और एक खूपसूरत क्यूट लव स्टोरी की हैप्पी एंडिंग हो गई रब ने बना दी जोड़ी एक गदे की गांड और एक बैन की माँबैड तो बस संत में मैं यही कहना चाता हूँ जैसा मूड हो वैसा मंजर होता है मौसा बंदर तो इंसान के अंदर होता है एंड पिछली वीडियो में मैंने कोश्चन बूचा था कि अगर सैंटाफूरूट और सैंटाफरेश को एक साथ मूँ में चबाए तो जुबाँ पे लगाम लगेगी यह जीब लब लबाएगी और जिन्होंने सही उतर दिया है वो है कॉंग्रेचुलेशन्स आपको मिलती है मेरी तर्व से बहुत सारी दुआई होपस हो कि आप ऐसी चकमोधी करते रहें और एक दिन दुनिया की कामयाब साइंटिस्ट बने और सब को सचाई बताएं कि यह दुनिया फ्लैट है और अब इस बार को कोश्चन आफ दे वीडियो एक बिमार आदमी डॉक्टर से मंडे शाम पांच बजे की अपॉइंट में लेता है लेकिन वो डॉक्टर के पास मंडे की बजाए टूजडे को जाता है वो ऐसा क्यों करता है जो इस प्रेशन का सही उतर देगा वसे मैं अपनी नेक्स वीडियो में मेंशन गरूँगा तो मिलते हैं अज एक लिए वीडियो में तब तक लिए इंज्वाई करो चिल मारो, गो क्रेजी, हैब फ़न बाइ झाल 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 झाल